हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का the study अड्डा पर। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे प्रमुख खिलाड़ियों की पुस्तकें। तो अक्सर जो है खेल और खिलाड़ियों से संबंधित जो है जो पुस्तकें हैं वो पूछी जाती हैं। तो इसमें सबसे पहले है सनी डेज, सुनील गावस्कर ने लिखा। कटिंग एज, जावेद मियांदाद पाकिस्तान के प्लेयर रहे, इंग्लैंड के प्लेयर थे। नासिर हुसैन, उन्होंने लिखी playing with fire. Straight from the heart, ये कपिल देव। और the nice guy who finish test, Rahul Dravid. A portrait of a flawed genius, ये शेन वॉर्न ने लिखी, ऑस्ट्रेलिया के प्रसिद्ध स्पिनर बॉलर थे ये। गेम चेंजर, ये शाहिद अफरीदी की बुक है, पाकिस्तानी खिलाड़ी। लाइन एंड स्ट्रेंथ, तो लाइन एंड लेंथ के लिए जाने जाते थे मैकग्राथ, तो उन्हीं की बुक है line and strength, Glenn McGrath की। ट्रू कलर्स, इसको ऑस्ट्रेलियाई विकेट कीपर बल्लेबाज रहे एडम गिलक्रिस्ट ने लिखा है। कॉन्ट्रोवर्शियली योर्स, कॉन्ट्रोवर्शियली योर्स, ये पाकिस्तानी तेज गेंदबाज शोएब अख्तर के द्वारा लिखी गई है। At the close of play, इसको लिखा है ऑस्ट्रेलियाई पूर्व कप्तान रिकी पॉन्टिंग ने। प्लेइंग इट माई वे, ये भारतीय बल्लेबाज सचिन तेंदुलकर। ड्राइवन, ये विराट कोहली की बुक है। बिलीव, इसको सुरेश रैना ने लिखा है। द जर्नी, ऑस्ट्रेलियाई पूर्व कप्तान स्टीव स्मिथ के द्वारा लिखी गई है। दो सौ इक्यासी एंड बियॉन्ड, ये वीवीएस लक्ष्मण की बुक है। माई स्टोरी, माइकल क्लार्क, ये ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी हैं, मैं यहाँ मेंशन कर देता हूँ। अनगार्डेड, ये मिताली राज ने लिखी है, ये तो इंडिया के ही प्लेयर हैं, इंडिया के प्लेयर तो आपको सब पता ही होंगे। प्लेइंग टू विन, ये साइना नेहवाल, ठीक है, बैडमिंटन खेलती हैं, साइना नेहवाल जो है बैडमिंटन खेलती है। इससे पहले हमने जितने भी डिस्कस किए वो सब क्रिकेटर थे। मेरा रैकेट मेरी दुनिया, ये भी साइना नेहवाल की ही बुक है, बैडमिंटन खेलती हैं। माइंड मास्टर विश्वनाथ आनंद सभी जानते हैं, ये शतरंज के भारत के बड़े प्रसिद्ध खिलाड़ी रहे, ठीक है। पहले ग्रैंड मास्टर थे जब उन्नीस सौ बानवे में जब ये ग्रैंड मास्टर बने, प्रथम ग्रैंड मास्टर थे। शटलिंग टू द टॉप, ये पीवी सिंधु, ठीक है, पीवी सिंधु भी बैडमिंटन के लिए जानी जाती हैं। गोल, गोल बुक है द मेजर ध्यानचंद के, मेजर ध्यानचंद प्रसिद्ध हॉकी खिलाड़ी थे। The race of my life, Milkha Singh athlete थे, कुछ समय पहले जो है इनका देहांत हो गया। अनब्रेकेबल, ये एमसी मैरी कॉम बॉक्सिंग के खिलाड़ी हैं, ठीक है, बॉक्सिंग खेलते।
A subtle at history, a shot at history, a shot at history, तो ये शूटर हैं, ठीक है। और इन्होंने भारत के लिए पहली बार व्यक्तिगत स्पर्धा में ओलंपिक मेडल जीता था, गोल्ड मेडल, गोल्ड मेडल जीते थे पहली बार। A century is not enough, ये पूर्व भारतीय कप्तान सौरव गांगुली ने लिखी, क्रिकेटर हैं ना। और सिक्स मशीन, आपको पता है ये छक्के की मशीन के लिए किसको जाना जाता था, लंबे लंबे छक्के लगाता था, वेस्ट इंडीज का खिलाड़ी क्रिस गेल, है ना, ये क्रिकेटर है। सर्व टू विन नोवाक जोकोविच, ठीक है, नोवाक जोकोविच टेनिस प्लेयर हैं। Serve to win. Born again on the mountain, born again the mountain ये अरुणिमा सिन्हा की बुक है। A long inning, a long inning को लिखा विजय हजारे ने, विजय हजारे क्रिकेटर थे, ठीक है, इनके नाम पे ही ट्रॉफी होती है, विजय हजारे ट्रॉफी, जो हमारे यहाँ पे एक जो है डोमेस्टिक टूर्नामेंट है क्रिकेट का ही। इसके अलावा वाइल्ड एंगल, वाइड एंगल लिखा है, ये वाइड एंगल, ये बुक का नाम है वाइड एंगल, ये अनिल कुंबले की बुक है, स्पिनर बॉलर थे, क्रिकेटर थे, है ना। फास्टर देन लाइटनिंग, मतलब बहुत तेज भागते हैं, फास्टर देन लाइटनिंग, तो आपको पता ही है तेज दौड़ने के लिए किसको जाना जाता है, एथलीट है वो उसेन बोल्ट, है ना। और no limits, no limits Michael Phelps की बुक है, ये तैराक जिन्होंने एक ही ओलंपिक में आठ गोल्ड मेडल जीते थे, एक ही ओलंपिक में आठ गोल्ड मेडल जीते थे माइकल फेल्प्स ने। Beating the field, beating the field Brian Lara की बुक है, वेस्ट इंडीज के क्रिकेटर थे। टू द पॉइंट ये हर्शल गिब्स की बुक है और ये साउथ अफ्रीका के लिए जो है खेलते थे, क्रिकेट ही खेलते थे। Unstoppable my life so far, तो ये मारिया शारापोवा जो अमेरिका की टेनिस प्लेयर थी। The small wonder, the small wonder Dipa Karmakar की बुक है, ये एथलीट हैं, दौड़ के लिए जानी जाती हैं, रेस के लिए। और दीपा कर्माकर जो है असम स्टेट से बिलोंग करती हैं। नहीं, ये आप कमेंट करें, ये, ये शायद गलत है, है ना। दीपा कर्माकर जो है वो किस खेल से जुड़ी हैं और ये किस राज्य से बिलोंग करती हैं, तो ये आप कमेंट करके बताएं मुझे जल्दी से। हाँ, दीपा कर्माकर जो है ये त्रिपुरा से जुड़ी हुई हैं, त्रिपुरा से, और ये जिम्नास्ट हैं, है ना, ये जिम्नास्ट हैं, ठीक है, तो ये ठीक है। हाँ, इम्परफेक्ट, इम्परफेक्ट बुक है संजय मांजरेकर की, ये क्रिकेटर थे।